संदिग्ध मानव तस्करी के कारण फ्रांस में रोका गया चार्टर विमान 276 यात्रियों को लेकर आज तड़के सुबह मुंबई एयरपोर्ट उतर गया है। ये विमान चार दिनों से फ्रांस में फंसा हुआ था। एक अधिकारी ने बताया कि विमान सुबह चार बजकर चार बजे के करीब पहुँच गया मुंबई और विमान ने स्थानीय समय के मुताबिक दोपहर करीब ढाई बजे पेरिस के पास वेट्री हवाई अड्डे से उड़ान भरी थी। फ्रांसीसी अधिकारियों के मुताबिक मुंबई के लिए उड़ान भरने के समय विमान में दो सौ छिहत्तर यात्री सवार थे। वहीं दो नाबालिगों सहित 25 लोगों ने फ्रांस में शरण लेने के लिए आवेदन करने की इच्छा व्यक्त की थी, यानी अजाइलम उन्होंने मांगा था और वो फ्रांस में ही रुक गए। फ्रांस की मीडिया के मुताबिक विमान को रोकने के बाद दो लोगों को हिरासत में लेकर कोर्ट में पेश किया गया था। इसके बाद दोनों को रिहा कर दिया गया। जब विमान वेट्री हवाई अड्डे पर उतर गया था तो उसमें सवार 303 भारतीय यात्रियों में से 11 नाबालिग थे, जिनके साथ कोई नहीं था। विमान के उड़ान भरने पर फ्रांस में भारतीय दूतावास ने ट्वीट किया। इसमें कहा गया कि फ्रांस सरकार और वेट्री एयरपोर्ट को इस मामले में जल्द ही निपटारे के लिए शुक्रिया। दूतावास के साथ मिलकर काम करने के लिए सरकार का शुक्रिया। गौरतलब है कि फ्रांस की सरकार ने मानव तस्करी के आरोप में इस विमान को रोका था। आपको बता दें कि रोमानिया के लेजेंड एयरलाइंस के ए थ्री फोर ज़ीरो विमान ने दुबई से निकारागुआ के लिए उड़ान भरी थी और ये विमान तकनीकी खराबी के चलते फ्रांस के वेट्री एयरपोर्ट पर उतरा था। इसी दौरान फ्रांस की सरकार को सूचना मिली कि इस विमान से मानव तस्करी की जा रही है, जिसके बाद फ्रांस ने इस विमान को रोक लिया। फ्रांस की सरकार ने यात्रियों को हिरासत में लेकर मानव तस्करी के एंगल से इस मामले की जांच की। रविवार को फ्रांस के कोर्ट ने इस मामले पर सुनवाई की और सुनवाई के दौरान चार जजों ने हिरासत में लिए गए यात्रियों से सवाल किए। फ्रांस की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यात्रियों में कई हिंदी भाषी हैं और कई तमिल भाषी भी बताए जा रहे हैं। सुनवाई के बाद जजों ने विमान को रवाना करने का आदेश दे दिया और जांच प्रक्रिया में कई अनियमितताओं का हवाला देकर मामले की सुनवाई भी कैंसिल कर दी। अब गौरतलब है कि विमान में 11 नाबालिग सवार थे। मानव तस्करी के आरोपों पर लेजेंड एयरलाइंस की वकील ने कहा था कि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया है और वो जांच में सहयोग कर रहे हैं। वहीं भारतीय यात्रियों के विमान को फ्रांस में रोके जाने के बाद फ्रांस स्थित भारतीय दूतावास के अधिकारी भी वेट्री एयरपोर्ट पहुँच गए थे और उन्होंने भारतीय यात्रियों की सुविधाओं का ध्यान रखा था। फ्रांस में फंसे रहने के दौरान यात्रियों के लिए एयरपोर्ट पर ही बिस्तर लगाए गए थे और वहीं पर उनके खाने पीने का इंतजाम किया गया था। फ्रांस में भारतीय दूतावास ने आ, सोशल मीडिया मंच एक्स आ, पर एक पोस्ट में कहा कि भारतीय यात्रियों को घर लौटने में सक्षम बनाने के लिए मामले में फौरन समाधान और आतिथ्य सत्कार के लिए फ्रांसीसी सरकार और वेट्री हवाई अड्डे का धन्यवाद। साथ ही उनकी आ, सुचारू और सुरक्षित वापसी सुनिश्चित करने के लिए मौके पर मौजूद दूतावास टीम के साथ मिलकर काम करने के लिए भी धन्यवाद। भारतीय एजेंसियों का भी आभार, ये यात्रियों ने शुक्रिया करते हुए लिखा।